नमस्कार दोस्तों, India ab bolega news चैनल में आप सभी का स्वागत है। अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के भारत में फैले ड्रग्स के काले कारोबार के गिरोह का सरगना जिले के सलीम डोला का नाम आने के बाद Jaunpur का नाम चर्चा में आ गया। मुंबई के मीरा भयंदर के police आयुक्त मधुकर पांडे ने जिन पंद्रह लोगों की गिरफ्तारी का खुलासा किया है, उनमें से दो Jaunpur जिले के हैं। हालांकि सलीम डोला अभी भी फरार चल रहा है। दाऊद गिरोह के जिले का नाम जुड़ने के बाद से ही बृहस्पतिवार को police तस्करों का पता दिन भर खंगालती रही। हालांकि सिर्फ एक ही तस्कर का पता लग सका है, जबकि दो का पता नहीं चल सका। मुंबई में अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम के जिस ड्रग्स कारखाने का police ने भंडाफोड़ किया है, उसकी निगरानी में Jaunpur के सलीम डोला का नाम आया है। वह दुबई व तुर्की में बैठकर दाऊद के इस काले कारोबार को पूरे भारत में चला रहा था। वह जिले के मड़ियाहू तहसील का रहने वाला है। ड्रग्स कारखाने से 327 करोड़ का ड्रग्स पकड़ा गया है। साथ ही 15 लोगों की गिरफ्तारी भी की गई। इसमें भी Jaunpur के दो तस्कर अभिषेक सिंह व घनश्याम सरोज भी शामिल है। अभिषेक सिंह मड़ियाहू कोतवाली के मीरपुर का रहने वाला है, जबकि इसके पिता मुंबई में ट्रक चालक का काम करते हैं। इसकी तीन बड़ी बहनों की शादी हो गई है। घर पर ताला लटका रहता है। आसपास के लोगों ने बताया कि अभिषेक ने गांव से ही इंटर तक की पढ़ाई की, इसके बाद मुंबई चला गया। अक्सर दो से तीन महीने में ही घर पर लौटता था तो उसकी रईसी देखकर लोगों को इसके गलत चाल चलन पर शक था। इसके पास पैतृक दो से ढाई बीघा जमीन है। पिछले सात सालों से अभिषेक उर्फ शुभम सिंह मुंबई में रहकर इस तरह के काम को अंजाम देता रहा। चर्चा है कि यहाँ गांव में भी उसके द्वारा कुछ युवकों को गुमराह करके उनसे इस तरह का कार्य करवाया जा रहा था। वहीं पकड़े गए दूसरे आरोपी घनश्याम सरोज का पता नहीं चल सका। हालांकि तीन दिन तक पूर्व एसटीएफ द्वारा मड़ियाहू क्षेत्र के एक गांव से युवक को उठाकर पूछताछ करने के बाद उसे छोड़ दिया गया। उसके खाते से भी लाखों रुपए के लेन देन हुए थे।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन की घंटी जरूर दबाइएगा।